नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 15 सितंबर 2021 बुधवार का दिन है और भाद्रपद शुक्ल पक्ष नवमी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज मूल है और अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बज के उनचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के उनसठ मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर छप्पन मिनट पे और चंद्रमा की जो स्थिति होगी वो होगी धनु राशि पर। आज का जो शुभ समय होगा वह होगा सुबह सात बजकर उनसठ मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज पांच बड़े गुड न्यूज मिलेंगे, यानी चार से पांच बड़े गुड न्यूज मिलेंगे मिथुन राशि के जातकों, क्योंकि आज के दिन जो आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। मिथुन राशि के जातकों आज आपकी विशेष व्यक्तियों से पहचान एवं मुलाकात हो सकती है, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर साबित होगी, फायदेमंद साबित होगी ये मुलाकात। आज आपको आपके भाग्य का साथ मिल रहा है मिथुन राशि के जातकों। आज के दिन आपके लिए उपलब्धियों से भरा रहने वाला है। जीवन साथी का साथ आपको हर कदम पर मिलता हुआ नजर आएगा। आज आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो मिथुन राशि के जातकों आज के दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है इस मामले में, और कुछ योजनाएं भी बना सकते हैं खरीदने की, बेचने की। इससे आपको फ़ायदा होगा और संतान से आपको काफ़ी खुशी मिल रही है, क्योंकि आज उनकी पढ़ाई पर उनकी मदद करते दिखाई दे रहे हैं मिथुन राशि के जातकों, और वो पढ़ाई पे अच्छा प्रदर्शन करते दिखाई देंगे और आपके कार्य क्षेत्र में सहयोग भी करते दिखाई देंगे। कैरियर में भी सफलता मिलने के योग बनते नजर आएंगे मिथुन राशि के जातकों। लेकिन आज आपको अपने पड़ोसियों से उलझने से बचना होगा। आज आपको नौकरी में भी कोई बड़ा पद या मान सम्मान मिलता नजर आएगा। आज आपके यानी जो बॉस हैं आपके काम से बेहद खुश नजर आएंगे। आपके काम में आपकी तारीफ कर सकते हैं, आपकी मदद कर सकते हैं और हो सकता है वेतन में आपकी वृद्धि भी हो सकती है। तो पहली बड़ी गुड न्यूज वेतन के रूप में मिलेगी। कैरियर काफ़ी सुधार हो रहा है, कैरियर में पुराने कामों को पूरा करेंगे। किसी बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकता है, दूसरी बड़ी गुड न्यूज होगी, क्योंकि काफ़ी दिनों से जो ट्राई कर रहे थे नौकरी को लेकर मिथुन राशि के उसमें आज आपको सफलताएं मिलेंगी। काम का थोड़ा सा प्रेशर रहेगा, हालांकि काम ज़्यादा होने की वजह से आपको हालांकि इसका फ़ायदा मिलेगा और भविष्य में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। हालांकि काम की वजह से थोड़ा मानसिक प्रेशर हो सकता है, लेकिन आप व्यवसाय में भी थोड़ा सा ध्यान दीजिए और करियर में भी ध्यान दीजिए। व्यवसाय में कुछ अलग करते हुए दिखाई देंगे आज के दिन मिथुन राशि के जातकों।
आज आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी दिक्कतें हो सकती है, यहाँ पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता होगी। साथ ही साथ आपको अपने जीवन साथी से कोई शुभ समाचार की प्राप्ति हो सकती है। आपके कार्य क्षेत्र में सहयोग हालांकि करते दिखाई देंगे, मगर उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। आज आपके माता पिता का भी पूरा आशीर्वाद मिलेगा और समर्थन मिलेगा। आज बिजनेस व्यापार में तीसरी बड़ी गुड न्यूज, बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण यानी डील के रूप में सफलता मिल सकती है। लॉटरी सट्टा में भी लाभ हो सकता है, आकस्मिक रूप से धन का लाभ हो सकता है। रुके हुए तमाम कार्य पूरे करने का प्रयास करेंगे, पेंडिंग कामों को पूरा करने का भी प्रयास करेंगे मिथुन राशि के जातकों। और आज आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। आज आपकी जो वित्तीय मामले में काफ़ी मजबूती देखने को मिलेगी, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। मिथुन राशि के जातकों, धन को लेकर चिंताएं दूर होंगी, धन आगमन के स्रोत बढ़ेंगे, पहले से कहीं ज़्यादा मुनाफा कमाने का अवसर मिलेगा। हालांकि मेहनत करनी पड़ेगी, भागदौड़ का समय आज के दिन काफ़ी ज़्यादा रहेगा, भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ सकती है, इसलिए मिथुन राशि के थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, किसी भी तरह की लापरवाही नहीं करनी होगी। काम के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही न करें, बल्कि अपने काम पर फोकस बनाए रखें। मिथुन राशि के को यकीनन आपको इसका लाभ होगा। और आज बैंकिंग के क्षेत्र से चौथी बड़ी गुड न्यूज कोई महत्वपूर्ण डील के रूप में फाइनल हो सकती है। इस डील के लिए काफ़ी प्रयास और भागम दौड़ कर रहे थे मिथुन राशि के को, अब जाकर आपको सफलताएं मिलेंगी और ये डील आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होती नजर आएगी। कई तरह के सुख साधनों में वृद्धि करते नजर आएंगे और फायदेमंद भी रहने वाली है। आज किसी के साथ अगर कहा सुनी होती है तो थोड़ा सा ध्यान रखना होगा, अपनी वाणी पे यानी कि संयम बरतना होगा। आज आप कुछ महत्वपूर्ण यानी सामान्य से ज़्यादा कुछ हट कर सोचने की कोशिश कर सकते हैं। हालांकि सकारात्मक सोच आपके लिए काफ़ी बेहतरीन रहने वाली है। आज आपके अंदर बहुत सकारात्मक माहौल महसूस होगा मिथुन राशि को, और सकारात्मक व्यवहार आपके आसपास के लोगों को प्रभावित करता नजर आएगा। आज संगत से जीवन में बहुत अच्छे असर पड़ने वाले हैं, यानी बेहद अगर अच्छी संगत है तो इसका असर आपको फायदा ही देगा। अगर आज सकारात्मक रहने वाले हैं तो आज आपको ईश्वर का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा मिथुन राशि के जातकों। आज आपके जो काम हैं काफ़ी दिनों से जो पड़े हुए थे वो आपको यानी सफलता मिलेगी। दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। धीरे धीरे आप पुराने कार्यों में सफल होने के योग भी बन रहे हैं। आज आप अपने बलबूते पर निवेश अगर करना चाहते हैं तो आज आपको लाभ मिलेगा और बेहतर लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन साथी की बात करें तो दाम्पत्य जीवन साथी का भरपूर साथ मिल रहा है। आपके द्वारा किया गया प्रयास आपको काफ़ी लाभदायक रहेगा। दाम्पत्य जीवन में खुशियों की बौछार होने वाली है। जीवन साथी के रूप में पांचवी बड़ी गुड न्यूज मिल सकती है आपको। संतान को लेकर संतान की समस्याएं दूर होंगी, संतान की बाधाएं दूर होंगी, संतान की जो अभी तक प्रॉब्लम थी वो अब प्रॉब्लम सॉल्व होती नजर आएगी। और जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे मिथुन राशि के जातकों आज के दिन। जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा, उनके भरपूर सहयोग से धन प्राप्ति और आपके कार्यक्षेत्र में मजबूती आएगी। अगर आपके जीवन साथी नौकरी करते हैं तो नौकरी में भी आज काफ़ी अच्छी उपलब्धियों से भरा रहने वाला है। उनके प्रमोशन के योग बनेंगे, उनके सैलरी में भी वृद्धि के योग बनते नजर आएंगे।
घर परिवार की बात करें तो घर परिवार में बड़े बुजुर्गों के सेहत को लेकर थोड़ी चिंताएं हो सकती हैं। हालांकि चिंताएं करने की बहुत विशेष आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी सेहत का ध्यान हालांकि दीजिएगा। हालांकि आपके माता पिता के सेहत का ध्यान बहुत दर रखना है, लेकिन माता का सेहत अच्छा रहेगा, माता का स्वास्थ्य और उनका आशीर्वाद बना रहेगा। गाड़ी वाहन के रूप में भी बड़ी गुड न्यूज मिल सकती है। गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं मिथुन राशि के, क्योंकि चंद्रमा आपके चौथे भाव पे गोचर कर रहे हैं। चौथा भाव होता है सुख साधनों का होता है, गाड़ी वाहन का होता है, जमीन प्रॉपर्टी घर का होता है। तो आपको इन क्षेत्रों से बड़ी गुड न्यूज मिलेगी, गाड़ी वाहन से, सुख साधनों में, जमीन प्रॉपर्टी से। तो ये इत्यादि चीज़ें आज आपके साथ बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। लव लाइफ बहुत खूबसूरत रहेगी। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देने की कोशिश कर सकते हैं। उपहार स्वरूप में कुछ महंगी चीज़ें दे सकते हैं। ज्वेलरी से संबंधित कोई महंगी चीज़ें दे सकते हैं उनको खुश करने के लिए। जो आपने प्रोमिस किया था काफ़ी समय से, उस प्रोमिस को पूरा करने का प्रयास करेंगे मिथुन राशि के जातकों। और अगर स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना हुआ है। जितना ज़्यादा पढ़ाई पर फोकस करेंगे उतना आपके लिए लाभदायक रहेगा। पढ़ाई लिखाई से संबंधित यानी आप ज़्यादा ध्यान देंगे, फोकस बनाए रखेंगे। घूमने फिरने से आपको बचना होगा, दोस्तों के साथ एंजॉय करने से बचना होगा, बल्कि अपनी किसी कंपटीशन की अगर तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए और पूरी तरह से आप पढ़ाई पर फोकस बनाए रखिए। सेहत का उत्तम लाभ मिलेगा, कोई खास दिक्कत नहीं रहेगी, लेकिन फिर भी अपने जीवन साथी को और अपने सेहत का थोड़ा बहुत ध्यान दीजिए। सर्दी जुकाम या फिर वायरल बुखार थोड़ी बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। खान पीन की चीज़ों में ध्यान रखें, बाहर की चीज़ें तैली चीज़ों से दूरी बनाए रखें और घर के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। आय होने से यानी आवक जो होगी धन की वो ज़बरदस्त रहेगी, तो धन आने से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा, लेकिन कुछ मामलों में थोड़ा ध्यान देना होगा, किसी को उधार कर्जे ना दें। मिथुन राशि के जातकों आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर गुलाबी कलर, भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन 92%। दोस्तों ज़्यादा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। जय शनिदेव।